अब हम अध्याय पाँच को शुरू करते हैं। तो अध्याय पाँच में अनुपात एवं समानुपात। तो अनुपात और समानुपात के बारे में थोड़ा सा पहले जान लेते हैं। तो अनुपात क्या होता है? अनुपात जो होता है वो ए अनुपात बी, इसे इस प्रकार से लिखा जाता है। और इसे व्यक्त कैसे करते हैं? इसे व्यक्त करते हैं ए अपान बी के रूप में व्यक्त करते हैं। इसी तरह से समानुपात को भी करते हैं। तो समानुपात, समानुपात जो होता है वो ए अनुपात बी ये होता है, जो चार बिंदी दिखाई दे रहा है इसे हम समानुपात कहते हैं। इसके बाद सी अनुपात डी, तो इसे इस प्रकार से लिखते हैं और इसे व्यक्त करते हैं ए अपान बी बराबर सी अपान डी के रूप में इसे व्यक्त करते हैं। ठीक, ये समझ में आ गया। अब यही जो समानुपात है इससे कुछ सूत्र बनते हैं, उसके बारे में भी जान लेते हैं। तो एक है मध्यानुपात। मध्यानुपात का जो सूत्र बनता है वो बनता है ए अनुपात बी समानुपात फिर बी अनुपात सी। यहाँ पे बी दो बार क्यों आया है? क्योंकि हमें मध्यानुपात आना है। तो देखो बी जो है दोनों ए और सी के बीच में है और दो बार आया है, तो यही क्या है, मध्यानुपात है। अब इसे व्यक्त कर दो तो ए अपान बी बराबर बी अपान सी, तिरिया गुणा कर लेते हैं। तो तिरिया गुणा करेंगे तो यहाँ से बी ऊपर चला जाएगा, इसके साथ गुणा हो जाएगा, और यहाँ पे जो सी है ये ऊपर जाके ए के साथ गुणा हो जाएगा, तो ये आ जाएगा ए सी बराबर बी का वर्ग। तो यहाँ पे जो मध्यानुपात का सूत्र आया वो आया बी का वर्ग अपान ए सी। यह है मध्यानुपात का सूत्र। इसी तरह से तृतीयानुपात भी निकाल लेते हैं। तृतीयानुपात का जो सूत्र है वो सेम यही मान को हमें लिखना पड़ेगा, ए अनुपात बी समानुपात सी अनुपात सॉरी बी अनुपात सी। ठीक है, लेकिन यहाँ पे हमें सिर्फ सी बस का मान चाहिए क्योंकि तृतीयानुपात क्या हमारा सी है। तो इसको हम व्यक्त करेंगे ए अपान बी बराबर बी अपान सी, तिरिया गुणा कर दो तो तिरिया गुणा होगा तो ए और सी का गुणा हो गया, और यहाँ पे बी के बी के साथ गुणा होगा तो बी का वर्ग आ जाएगा। तो क्या यहाँ पे तृतीयानुपात ये बन गया? नहीं। क्यों नहीं बना? क्योंकि यहाँ पे सी जो है वो अकेला होना चाहिए और सी के साथ क्या गुणा है, ए का। तो ए का अगर इसके साथ गुणा है तो ए को हम क्या करेंगे, इस साइड ला लेंगे। इस साइड आएगा तो क्या होगा, तिरिया गुणा होकर नीचे आ जाएगा। क्यों होगा? क्योंकि ये दोनों मान ऊपर में है, इसके नीचे कुछ नहीं मतलब एक, इसके नीचे कुछ नहीं मतलब एक। तो ऊपर से अगर नीचे जाएगा तो ए कहाँ पे आएगा, नीचे में आएगा ना। तो यहाँ पे सिर्फ बचा क्या, बचा सिर्फ सी, और ये हो गया बी का वर्ग और ये हो गया ए। ये आ गया तृतीयानुपात का सूत्र। ठीक, समझ में आ गया। इसी तरह से चतुर्थानुपात निकाल लेते हैं।
चतुर्थानुपात जो होता है वो ए अनुपात बी समानुपात सी अनुपात डी, डी को हम चतुर्थानुपात कहते हैं। अब इसको भी व्यक्त कर देते हैं तो ए अपान बी बराबर सी अपान डी, तिर्यक गुणा कर दो तो नीचे के दोनों मान ऊपर चला जाएगा, तो ये हो जाएगा ए डी बराबर बी सी। लेकिन यहाँ पे डी को अकेला होना चाहिए तभी तो चतुर्थानुपात निकलेगा। तो क्या होगा, यहाँ पे कुछ नहीं, मतलब क्या है, एक है, यहाँ पे ए जो है इसके साथ डी के साथ गुणा है तो कहाँ पे आ जाएगा, नीचे में आ जाएगा, तो यहाँ डी अकेला हो गया, बी सी अपान ए प्राप्त हो गया। ये निकल गया चतुर्थानुपात का सूत्र बन गया। ठीक, समझ में आ गया। आगे जो prashnavali है उसको हल करने के लिए एक और सूत्र का उपयोग करेंगे, तो मैं यहाँ पे साइड पे बता देता हूँ। सूत्र है समय बराबर दूरी बटा चाल। चाल को कई बार क्या होता है, चाल ना देकर वहाँ पे गति दे दिया जाता है, तो चाल या गति कहा जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या रखना है, जहाँ पे चाल रहता है वहीं पे गति लिख सकते हो, गति की जगह चाल लिख सकते हो। तो दूरी बटे गति भी कहते हैं, दूरी बटे चाल भी कहते हैं। ठीक है, आपको समझ में आ गया ये सूत्र। अब आगे बढ़ते हैं, prashnavali के प्रश्नों को अब हल करते हैं। prashnavali एक का पहला प्रश्न है, एक क्रिकेट मैच में बल्लेबाज धीरेन्द्र 25 गेंद में 19 रन बनाकर आउट हो जाता है। महेंद्र 20 गेंद खेलकर 14 रन बनाकर पवेलियन लौटता है तथा रविंद्र 15 गेंद में 9 रन बनाता है। इसमें से किसने सबसे अधिक रन बनाया है ये हमें निकालना है। तो क्या ज्ञात करना है हमें, सबसे अधिक रन बनाने वाले व्यक्ति का नाम हमें निकालना है। तो हम कैसे निकाल सकते हैं, तो यहाँ पे कितने व्यक्ति का जिक्र हुआ है ये पहले सबसे पहले आपको देखना है। तो यहाँ पे तीन व्यक्तियों का जिक्र हुआ है, तो उन तीनों व्यक्ति का, जिन तीनों व्यक्ति का जिक्र हुआ है उन तीनों व्यक्ति का नाम पहले लिख लेते हैं। एक है धीरेन्द्र, एक है महेंद्र और एक है रविंद्र। ठीक, तीन व्यक्ति है, धीरेन्द्र, महेंद्र और रविंद्र। इन तीनों में से किसी एक ने सबसे अधिक रन बनाया है ये हमें निकालना है। ठीक है, तो चेक करते हैं। अब चलो आगे हल करते हैं पहले प्रश्न को, तब हमें पता चल जाएगा। तो यहाँ पे हम सबसे पहले इसके गेंद को निकालेंगे। ठीक, गेंद, रन और ये रन। ठीक है, धीरेन्द्र जो है वो 25 गेंद में 14 रन बनाता है, हाँ सॉरी 25 गेंद में 19 रन। तो ये हो गया 25 गेंद और ये हो गया 19 रन। ठीक है, ये कुल 25 गेंद खेला और इन्हें कुल 19 रन बनाया। इसी तरह से महेंद्र जो है वो कुल 20 गेंद खेलता है और 14 रन बनाता है। इसी तरह से रविंद्र जो है वो 15 गेंद खेलता है और 9 रन बनाता है। ये जो सभी आपको दिखाई दे रहे हैं ये कुल गेंद और कुल रन है। अगर हमें इसमें सबसे अधिक निकालना है तो हमें इन सभी व्यक्ति का एक गेंद के द्वारा जितने रन बनाए हैं उसको हमें सबसे पहले निकालना है। तो सबसे पहले हम धीरेन्द्र का निकालते हैं। तो लिखो यहाँ पे धीरेन्द्र धीरेन्द्र द्वारा एक गेंद खेलने में बनाया गया रन। तो कुल गेंद 25 खेलता है और कुल कितने रन बनाता है, 19 रन। तो ये हो गया 19 रन में भाग दे दो 25 गेंद को, तो निकल गया एक गेंद का मान। ठीक, समझ में आ गया, एक गेंद का रन कितना आया, उन्नीस बटा पच्चीस। इसी तरह से महेंद्र का भी निकालो। अब महेंद्र द्वारा एक गेंद खेलने में बनाया गया रन, तो कुल रन कितना बनाया है, चौदह। तो यहाँ पे लिखो चौदह और चौदह में भाग दे दो पच्चीस बीस का, तो ये निकल गया महेंद्र द्वारा एक गेंद खेलने में बनाया गया रन। तो एक गेंद खेलने में कितना रन बनाया, चौदह बटे बीस रन। ठीक, ये भी समझ में आ गया। अब बचा है सिर्फ रविंद्र, रविंद्र का भी निकाल लो। ठीक है, रविंद्र द्वारा पूरा मान हम वही लिखेंगे, तो मैं यहाँ पे इस तरह से इसको कर देता हूँ। ठीक है, सेम टू सेम मान आएगा। तो रविंद्र द्वारा एक गेंद खेलने में बनाया गया रन, कितना रन बना रहा है, नौ रन बना रहा है कुल, और भाग दे दोगे गेंदों की संख्या को, तो गेंद कितने गेंद खेले, पंद्रह, तो नौ बटे पंद्रह आ गया। नौ रन बनाया है और कुल गेंदों की संख्या है पंद्रह, तो एक गेंद खेलने में रविंद्र द्वारा बनाया गया रन कितना है, नौ बटे पंद्रह। ठीक, समझ में आ गया, नौ बटे पंद्रह, ये सभी के एक गेंद के द्वारा बनाया गया रन है। अब हम इसमें से सबसे अधिक किसने रन बनाया है इसको निकालते हैं। तो क्या करेंगे, सौ से गुणा कर देंगे। सभी में क्या करेंगे, सौ का गुणा कर देंगे, मतलब सौ प्रतिशत का आप गुणा कर दो तो आपको पता चल जाएगा। यहाँ भी सौ प्रतिशत, यहाँ भी सौ प्रतिशत का गुणा और यहाँ भी सौ प्रतिशत का गुणा कर देंगे। ठीक है, अब यहाँ पे देखो सभी में सौ प्रतिशत का गुणा हो गया। अब कट है तो कटा दो, तो पच्चीस एकम पच्चीस चौक, उन्नीस गुणी चार कितना होता है, उन्नीस चौक छिहत्तर प्रतिशत आ गया। ठीक, दूसरा देखो बीस एकम बीस पंचे सौ, चौदह गुणी पाँच कर दो तो चौदह पंचे कितना होता है, सत्तर होता है, तो यहाँ पे आ गया सत्तर प्रतिशत। यहाँ पे इसको भी भाग दे दो तो ये पंद्रह से तो डिवाइड नहीं होगा, लेकिन पाँच से डिवाइड हो सकता है, पाँच तिया पाँच दूनी और पाँच शून्यम कट गया ये। इसी तरह से तीन से देखो ये दोनों कट जाएगा, तीन एकम और ये तीन तिया से कट गया, बचा कितना, बीस गुणित बीस गुणित तीन बचा है, तो बीस गुणित तीन कितना होगा, बीस तिया साठ प्रतिशत। अब देखो सबसे अधिक प्रतिशत किसने पाया है, तो सबसे अधिक प्रतिशत धीरेन्द्र ने। तो सबसे अधिक रन कौन बना रहा है, धीरेन्द्र बना रहा है ना, तो यहाँ पे आप लिखो धीरेन्द्र द्वारा सबसे अधिक रन बनाया गया। ठीक, समझ में आ गया ये प्रश्न। आगे बढ़ें तो अगला जो प्रश्न है वो है 100 मीटर की दौड़ में राम 12 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से दौड़ते हुए श्याम को 5 मीटर पीछे छोड़ दौड़ जीत लेता है, तो श्याम की गति कितनी थी? श्याम की गति हमें निकालना है। तो यहाँ पे पहले आप समझो इस पूरे प्रश्न को क्या कह रहा है, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ की दूरी 100 मीटर है और राम और श्याम दोनों दोनों दौड़ लगा रहे हैं। तो दौड़ जब लगा रहे हैं तो राम जब राम और श्याम दोनों जब दौड़ता है तो राम जीत जाता है। तो राम क्या हो गया, राम जो है वो 100 मीटर की दूरी को पूरा कर लिया। ठीक, समझ में आ रहा है। लेकिन श्याम जो है वो जब राम 100 मीटर की दूरी पूरा कर लेता है तो श्याम सिर्फ यहाँ तक पहुंचता है, 5 मीटर कम। मतलब क्या है, 5 मीटर मतलब ये पंचानवे मीटर तक के पहुंचा होता है। ठीक, समझ में आ रहा है। 5 मीटर कम मतलब क्या, 100 में 5 घट जाएगा, तो पंचानवे मीटर तक के ही पहुंचा रहता है। और राम क्या हो जाता है, जीत जाता है और श्याम जो है 5 मीटर से हार जाता है। अब प्रश्न में जो जो दिया है उसको हम लिख लेते हैं। तो यहाँ पे दिया है राम की गति, गति बराबर 12 किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है, 12 किलोमीटर प्रति घंटा दिया हुआ है। और दौड़ कितने की थी, 100 मीटर की। तो यहाँ पे लिखो दौड़ बराबर सौ, सौ मीटर। ठीक है, दौड़ जो था वो 100 मीटर का था। अब इस प्रश्न को हल करने में जो सूत्र उपयोग होगा वो सूत्र है समय बराबर दूरी बटा चाल। चाल को यहाँ पे क्या दिया, देखो यहाँ पे चाल की जगह में गति दिया है तो आप उसको गति लिख सकते हो। चाल या गति दोनों एक ही है। तो यहाँ पे गति का है तो मैं यहाँ पे गति लिख दिया चाल के स्थान पे। ठीक, इस सूत्र में अब मानों को रखना है हमें, तो चलो मानों को रख दो। तो हमें ज्ञात क्या करना है, समय ज्ञात करना है, क्योंकि हमारे पास समय नहीं दिया है। तो हम समय को ज्ञात करेंगे तो समय जैसा है वैसा रहने दो। दूरी, दूरी कितना है, देखो दौड़ जो है वो क्या है, मीटर में है, मतलब यही तो दूरी होगा ना। तो मीटर में जो दिया हुआ है वो कितना है, 100 मीटर, तो इसी को हम दूरी कहते हैं। तो दूरी है 100 और गति कितना है, 12 है। अब 12 जो है इसके पीछे में लगा है किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है, तो किलोमीटर प्रति घंटा इसको हम बांट लेते हैं, किसमें बांटेंगे, मीटर में। तो कैसे होगा, तो देखो यहाँ पे एक हजार ठीक है, एक हज़ार का एक किलोमीटर होता है, समझ में आ रहा है। और एक घंटा कितने होता है, इसको इस तरह से लिख सकते हैं। यहाँ पे मैं थोड़ा आपको समझाना चाहूँगा, ये बहुत ही क्रिटिकल है, लेकिन समझ जाओगे तो अच्छा रहेगा। किलोमीटर और यहाँ पे घंटा, ठीक है, किलोमीटर प्रति घंटा इसी तरह से लिखते हैं, किलोमीटर प्रति घंटा। अगर हम यहाँ पे ऐसे निशान लगा दें, इसका मतलब ये होता है कि बटा के नीचे में, मतलब किलोमीटर के अपान के नीचे में क्या होगा, घंटा हो रहा है। तो एक किलोमीटर, किलोमीटर मतलब क्या होगा, एक किलोमीटर। एक किलोमीटर को हम मीटर अगर लिखते हैं तो एक हज़ार लिखेंगे, और घंटे को अगर हम सेकंड के स्वरूप में लिखेंगे तो साठ गुणित साठ होगा। तो कितना हो गया, ये हो गया एक हज़ार अपान ये हो गया छत्तीस सौ। जो जो कटा उसको हटा दो, कट गया। ये पाँच कितना है, दो पंचे और दो अट्ठारह आ गया, पाँच बटे अट्ठारह। तो जहाँ पे यहाँ पे देखो बारह किलोमीटर प्रति घंटा लगा है, इसके साथ हम गुणा किसका कर देंगे, पाँच बटे अट्ठारह का। ठीक है, कुछ लोग पूछते हैं कि यहाँ पे पाँच बटे अट्ठारह कहाँ से आए, तो पाँच बटे जो अट्ठारह है वो गति को दर्शाने के लिए पाँच अपान अट्ठारह का हम गुणा कर देते हैं। सभी में ऐसा होता है, जब भी प्रश्न लगेगा गति के साथ पाँच पाँच अपान अट्ठारह का गुणा होगा ही होगा। ठीक है, हर प्रश्न में होता है, आपको ये ध्यान रखना है। ठीक, तो यहाँ पे पाँच अपान अट्ठारह का हमने गुणा कर दिया। अब आगे इसको हल करते हैं, तो ये हो जाएगा, देखो छः दूनी कट गया, छः तिया कट गया, ये कितना हो गया, ये हो गया दस। यहाँ पे पहले सौ है उसको लिख लो, उसके बाद नीचे में है पाँच दूनी दस और इसके नीचे में कितना है तीन। ठीक है, अब क्या होगा, अब यहाँ पे देखो एक पद, दो पद, तीन पद, तीन ही पद दिखाई दे रहा है, लेकिन इसको हल होने के लिए चार पद चाहिए। तो चार पद में एक पद जो है वो गायब है, हमें दिखाई नहीं दे रहा है, अनविजिबल है वो। तो उस पद को हम ढूंढते हैं, तो कैसे ढूंढोगे, तो देखो ये दोनों पद तो एक था ना, तो इसको नीचे से गिन लो, ये तीस, ये चौथा है और ये तीसरा है, ये कौन सा है, ये चौथा पद हो गया नीचे वाला पद, और ये तीसरा है, और ये सबसे ऊपर में है मतलब पहला है, तो दूसरा गायब है, तो दूसरा गायब है, तो इसको कैसे लिखेंगे, तो इसको हम लिख सकते हैं सौ अपान एक, कुछ नहीं मतलब क्या है, सौ के नीचे में एक आएगा, और ये दस अपान तीन हो गया, चार पद बन गया। अब पहले और चौथे का गुणा कर देते हैं, पहला और चौथा कौन है, सौ गुणी तीन, और दूसरा और तीसरे का गुणा कर देते हैं, तो ये हो जाएगा सौ गुणी तीन अपान एक गुणी दस, तो दस गुणी एक कितना होगा, दस का दस ही होगा, कटा दो, कट गया। दस गुणी तीन गुणा कर दो तो दस तिया कितना होगा, तीस, तो ये आ गया तीस सेकेंड आ गया। समय बराबर तीस सेकेंड हमें प्राप्त हो गया। ठीक, समझ में आ गया यहाँ तक। अभी थोड़ा सा और बाकी है, उसको भी हल कर लेते हैं। अब हम श्याम की गति निकालते हैं, तो श्याम की गति निकालते हैं तो श्याम द्वारा कितना रन दौड़ा गया है उसको लिख लेते हैं। तो यहाँ पे लिखो श्याम द्वारा पंचानवे मीटर। कैसे निकला पंचानवे मीटर? तो आप सौ में पाँच को घटा दो तो आ जाएगा पंचानवे मीटर आ जाएगा। कितने कितने मीटर दौड़ा था? पंचानवे मीटर। तो यहाँ पे निकल गए पंचानवे मीटर दौड़ में। अब फिर से हम सूत्र में मान रखेंगे। सूत्र क्या है? समय बराबर दूरी अपान चाल या फिर गति लिखो। ठीक है, ये है सूत्र। इस सूत्र में मानों को रख देते हैं। और मैंने पहले ही कहा था कि गति के साथ किसका गुणा होगा? पाँच बटे अट्ठारह का। तो हम गुणा कर दिए पाँच बटे अट्ठारह को। ठीक, ये समझ में आ रहा है? पाँच बटे अट्ठारह को गुणा कर दिए। लेकिन हमें मान तो गति का ही निकालना है। तो गति का निकालेंगे तो क्या करेंगे? तिरिया गुणा कर देंगे। यहाँ पे तिरिया गुणा करके गति को ऊपर ले आएंगे और समय को नीचे ला लेंगे। ठीक है, तिरिया गुणा होगा, यहाँ से ये मान ऊपर, ऊपर का मान नीचे आ जाएगा। तो ये हो गया गति। समझ में आ रहा है? गति बराबर दूरी अपान समय गुणित पाँच बटे अट्ठारह। ठीक, यहाँ पे दूरी कितना है लिख दो। दूरी का मान यहाँ पे देखो श्याम द्वारा पंचानवे मीटर, तो ये हो गया पंचानवे मीटर इन्होंने दूरी तय किया था। और समय जो है, समय हमने निकाला है अभी तीस सेकेंड, तो तीस सेकेंड लिखो गुणित पाँच बटे अट्ठारह। ठीक, समझ में आ गया। समय कहाँ से लाए? समय जो अभी हमने निकाला है तीस सेकेंड, वही तीस सेकेंड यहाँ पे आ गया। अब बस आपको इसको हल करते जाना है, हल कर दो। तो ये हो गया पंचानवे, यहाँ पे देखो कट रहा है छः के पहाड़े में छः तिया और छः पंचे कट गया। इन दोनों को गुणा कर लो तो ये हो गया पाँच पंचे पच्चीस बटा तीन। यहाँ भी वही कंडीशन आ रहा है कि यहाँ पे एक पद गायब है, तो किसका पद गायब है कैसे पता करोगे? तो सबसे पहले यहाँ पे देखो जहाँ पे हमने हल किया है, तो ये चौथा है, ये तीसरा है। ठीक है, नीचे गिना है चौथा और तीसरा, और ये पहला है, तो कौन सा पद आपको पता नहीं चल रहा है? दूसरा ही पता नहीं चल रहा है, तो दूसरा पद गायब है। मतलब पंचानवे के नीचे में एक है, फिर पच्चीस है, फिर तीन है। ठीक है, इस तरह से ये चार पद बन गया, पहला और चौथे का गुणा और दूसरा और तीसरे का गुणा कर दो। तो ये हो गया पंचानवे गुणित तीन और एक गुणित पच्चीस, पच्चीस ही होगा। जो जो कटे कटा दो, पाँच पंचे पच्चीस, पाँच एकम पाँच निया पैंतालीस। तो ये हो गया उन्नीस गुणित तीस, उन्नीस गुणित तीन कितना हो गया? उन्नीस तिया संतावन बटा पाँच। भाग दे दो तो पाँच एकम पाँच और ये भी हो गया पाँच एकम पाँच, दो बचा है तो दो को दशमलव लगाएंगे तो कितना हो जाएगा? बीस हो जाएगा। तो पाँच को बीस को पाँच से भाग दे दो तो पाँच चौक कितना होता है? बीस होता है। तो ग्यारह दशमलव चार किलोमीटर प्रति घंटा इसकी स्पीड प्राप्त हुआ है, मतलब गति प्राप्त हुआ है। यही हमें क्या करना था? ज्ञात करना था। ठीक, समझ में आ गया। गति कितना है? ग्यारह दशमलव चार किलोमीटर प्रति घंटा इसकी गति है। किसकी? श्याम की। ठीक, आंसर मिल गया। आगे बढ़ें।